विदिशा के नगर पठारी नगर के तलैया मोहल्ला स्थित विद्युत केबल में शॉर्ट सर्किट हो जाने से कल्लू खान का टपरा जलकर खाक हो गया, जिसमें मौजूद बकरी और भैंस के बच्चे की जलकर मौत हो गई। वहीं मौजूद भैंस भी आग में झुलस गई। आग को देख लोगों ने समय रहते आग पर काबू पाया। नगर की अनेक केबल जर्जर हालत में लटकी नजर आती है, जो हादसों को न्योता दे रही है। बस स्टैंड, सरमैन मार्केट, ईदगाह मोहल्ला के कई क्षेत्र ऐसे हैं जो आए दिन बिजली खंभों में आग लग जाना आम बात हो गई है। घटना की जानकारी लगते ही तहसीलदार रमेश कुमार मेहरा मौका स्थल पर जायजा लेने पहुंचे। वहीं पीड़ित नाजमीन ने बताया कि उनका काफी नुकसान हो गया है और विद्युत विभाग को इसकी सूचना पहले भी कई बार दे चुकी है, लेकिन विभाग की तरफ से केबल को बदला नहीं जा रहा है। इससे पहले विभाग केबल बदल देता तो यह हादसा नहीं होता। विदिशा पठारी से आशीष सहले की रिपोर्ट।
आग कैसे लगी?
केबल के टूटने से आग लगी है घर में, जिसमें बकरा बकरी जल गए, कुछ मुर्गा मुर्गी भैंस वगैरह सामान भी जल चुका है से।
अरे इनसे शांत करो थोड़ी।
जब देखा, बताया इंसानों ने कि आपके घर में आग लग गई, जब जाके हम लोगों ने देखा केबल के टूटने से
क्या क्या नुकसान हुआ है?
बकरी जल गई है, दो बच्चे जल गए, एक मुर्गा है, भैंस है और घर का थोड़ा बहुत सामान है। बच्चे और बुझाने में थोड़ी महिलाओं के हाथ भी जल गए।
घर पे कोई नहीं था।
घर पे कोई नहीं था, बाकी मैं फ़ोन लगाया जब जाके हमारे देवर आए, फिर उन्होंने आके बुझवाई आग।
बिजली विभाग को पहले सूचना दी थी कि ये इसमें केबल की मिस्टेक है तो सुधार।
उन्हें तो बहुत दिन से पता है जो केबल टूटने का, बस लेते हैं भाई के भाई थोड़ा सा जोड़ के चले जाते हैं, फिर टूट जाती है, फिर फ़ोन लगा देते हैं, फिर आ जाते हैं, मगर कभी केबल बदली ही नहीं गई।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।